बच्चों तो कैसे हो आप लोग? यहाँ पर फाइनली कक्षा दसवीं वालों के लिए गणित का चैप्टर फाइव यहाँ पर लेके आ चुके हैं बच्चों, जो आपके लिए अर्धवार्षिक के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और ये प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए भी इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ ये आपकी अर्धवार्षिक के लिए स्पेशल बन रहे हैं और बोर्ड के लिए मैं आपको अलग से भी वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ चैप्टर फाइव में यही सारे क्वेश्चन आ गए, नहीं, मैं सभी बोर्ड के अलग से तैयारी भी करवाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं। अभी हम अर्धवार्षिक की अच्छे से तैयारी कर लेते हैं, ठीक है। चैप्टर का नाम है समांतर श्रेणियां। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहा हूँ मैं आपको। कुल अंक पाँच नंबर के आएंगे, दो नंबर का एक प्रश्न इस चैप्टर से आपको देखने को मिलेगा और बाकी तीन नंबर आपके ऑब्जेक्टिव के रहेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए, एपी के प्रथम चार पद लिखिए। एपी मतलब समांतर श्रेणी, ठीक है। प्रथम पद ए और सार्वंतर डी दे रखा हमको, ठीक है। प्रथम पद क्या है ए और सार्वंतर डी, ठीक है, हमें दे रखा है। तो प्रथम फिर चार पद हमें बताना है। देखो तो ये हो जाएगा प्रथम पद ए हमारे पास, सार्वंतर दस है, ठीक है। देखो इन दोनों का अंतर कितना है, दस है, तो दस के बाद बीस, तीस, चालीस, पचास ऐसे आगे चलता जाएगा। तो हमें तो सिर्फ चार ही देखना है, तो दस, बीस, तीस, चालीस तक आपको लिख देना है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, प्रथम पद चार है और सार्वंतर माइनस डी है। देखो माइनस डी यानी कि संख्या घटते क्रम में आ रहा समझ में, चार से फिर माइनस तीन होगा तो एक ऐसे आएगी, ठीक है। तो चार से फिर हो जाएगी एक, और एक में फिर माइनस तीन कम होंगे तो माइनस दो, और माइनस दो में फिर माइनस तीन कम होंगे तो माइनस फाइव। इस प्रकार से आपको सोल्व करना है, ठीक है। ये दो वेराइटी मैंने आपको बता दी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, निम्न में से प्रत्येक एपी के लिए प्रथम पद तथा सार्वंतर आपको लिखना है। समांतर श्रेणी दे रखी है, आपको प्रथम पद इसमें से देखना है और सार्वंतर भी ढूंढना है। देखो इसमें से प्रथम पद तो आपको सबको पता होगा क्या है, प्रथम पद इसका तीन है, ठीक है। यहाँ पर दे रखा है मैंने प्रथम पद तीन है, और सार्वंतर क्या होगा, देखो तीन और फिर एक आ रहा है, यानी कि घट रहा है, मतलब तीन में से दो जाएंगे तभी तो एक आएगा, तो यानी कि घटते क्रम में, जब घटते क्रम में होगा तो माइनस लगेगा, तो इसका सार्वंतर हो गया माइनस दो होगा, ठीक है। इसका देख लो प्रथम पद क्या है माइनस फाइव, अब माइनस फाइव से हम प्लस की ओर जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन कितना कम हो रहा है चार, ठीक है, चार हम प्लस की तरफ जा रहे हैं, तब जाके माइनस एक आएगा, फिर माइनस एक से चार हम इधर आएंगे तीन, तीन से फिर चार बढ़ेगा तो सात, तो हमारे पास प्लस वाली संख्या में हम आ रहे हैं, तो इसका सार्वंतर हो जाएगा चार, ठीक है। इसी प्रकार इसका देख लो, इसमें प्रथम पद एक बटा तीन है, ठीक है, इस वाले में एक बटा तीन। सार्वंतर ज्ञात करने का अच्छा तरीका यह है, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या आपको घटा लेना है तो सार्वंतर निकल के आ जाएगा। देखो तीन का तीन और पाँच में से एक गया तो चार, तो इसका सार्वंतर हो जाएगा चार बटा तीन। इसी प्रकार से आपको करना है बट्टे वाली संख्या हो जब, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसी एपी का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है, इसका सार्वंतर आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। देखो हमें क्या पता है एन का मान क्या है, एनवा पद कौन सा है यहाँ पर, एक तो सत्रहवां है, ठीक है, और एक एन, एन का मान है आपका दसवें, दोनों पद हमारे पास है, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या लगेगा बच्चों, ए एन बराबर ए प्लस, ठीक है, दस माइनस वन डी, ये फॉर्मूला होता है यहाँ पर, ठीक है। इसका ऊपर और बता देता हूँ, A plus N minus one और डी, ये वाला फॉर्मूला होता है। तो एन का मान तो हमारे पास क्या है, पहले आप या तो दस को निकाल लो या फिर सत्रह को निकाल लो। तो पहले हम दस को निकालेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ए टेन का मान आएगा ए प्लस नाइन डी, क्योंकि यहाँ पर घट गया है, और डी का मान क्या है आपके पास, कुछ नहीं दे रखा है, ठीक है, तो डी यहाँ पर लग गया, ठीक है। तो ए एन बराबर फिर सत्रह का निकाल लो, ठीक है, तो ये हो जाएगा ए सत्रह क्या होगा, ए प्लस सोलह डी, फिर इन दोनों को हम सोल्व कर लेंगे, इन दोनों का अंतर कितना है सात, ठीक है, इन दोनों को जब हम घटाएंगे तो ये सात अधिक है इनसे, ठीक है। तो देखो ये ए से ए तो कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका सोलह डी में से नौ डी जाएगा तो सात डी, क्योंकि बराबर से इधर हम लाएंगे तो ठीक है, फिर यहाँ पर बचेगा आपका सात इधर वाला, और जब डी का मान निकालेंगे तो सात बट्टा सात हो जाएगा, तो सात एकम सात, ठीक है, ये आपका आंसर है, डी बराबर एक आपका आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर आएगा, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और 2022 की एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था आपका, ठीक है। एपी दे रखी है, देखो तीन आठ तेरह अठारह का कौन सा पद इठहत्तर है, हमें पद नहीं पता है, सिर्फ इठहत्तर है, तो यानी कि ए एन हमारे पास इठहत्तर है, ए एन का मान नहीं है, पूरे ए एन का मान इठहत्तर है। तो ए क्या है आपके पास, प्रथम पद तीन, डी मतलब सार्वंतर कितना है, अंतर कितना दिख रहा है आपको, पाँच का अंतर है, ठीक है, तो डी आपका सार्वंतर हो गया। और यहाँ पर कौन सा पद निकालना, एन का मान हमें इसमें निकालना है बच्चों, और पद यहाँ पर हमें पता नहीं, ठीक है, तो इठहत्तर यानी ए एन हमके पास इठहत्तर है, तो फॉर्मूला लगा दो और मान रख दो, बहुत ही आसान, ठीक है। ए एन का मान इठहत्तर है, ए का मान तीन है, एन का मान हमें निकालना है, डी का मान पाँच है, ठीक है। इठहत्तर एज it is, तीन एज it is. अब देखना पाँच का एन में होगा तो पाँच एन, पाँच का इस एक, एक में होगा तो पाँच माइनस के पाँच, ठीक है। फिर इठहत्तर को उधर ले जाओ, ठीक है, पाँच एन से बराबर ले जाएंगे तो इठहत्तर, ये इनके साइन चेंज हो जाएंगे, प्लस फाइव और ये माइनस के तीन हो जाएंगे, ठीक है। तो पाँच एन बराबर हो जाएगा अस्सी। अस्सी कैसे हुए देखो, पाँच में से तीन गए तो दो बचे और दो फिर इस इठहत्तर में जुड़ जाएंगे तो आपका क्या बन जाएगा अस्सी, ठीक है। एन का मान निकालेंगे तो अस्सी बट्टा पाँच हो जाएगा, तो एन का मान आपका सोलह आ गया, ठीक है। ये कट जाएगा पाँच से सोलह बार, ठीक है। अतः सोलहवां पद कौन सा होगा, इठहत्तर, सोलहवां जो पद होगा वो इठहत्तर है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी इंपॉर्टेंट है। दस और दो सौ पचास के बीच में चार के कितने गुणज है ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखना है दस और दो सौ पचास के बीच चार गुणजों की सूची निम्नानुसार है, ठीक है। देखो गुणज किसके बीच में आपके दस और दो सौ पचास के बीच में है, तो हम एक समांतर श्रेणी यहाँ पर अब बनाएंगे, देखो दस के बाद बारह, सोलह, बीस, चौबीस ऐसे डैश डैश करके लास्ट हमारा पद आएगा दो सौ अड़तालीस, ठीक है। तो हमारे पास एक एपी का रूप हमारे पास आ गया, तो एपी का रूप मिल गया, तब और भी आसान हो गया सवाल सोल्व करने में, ठीक है। ए बराबर बारह हो गया आपका प्रथम पद, डी बराबर सार्वंतर कितना है चार का, और ए एन कितना है दो सौ अड़तालीस, ठीक है। अब फॉर्मूला रख दो, एन का मान हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। देखो दो सौ अड़तालीस ए एन की जगह, ए की जगह बारह और डी की जगह चार, ठीक है। यहाँ पर चार का इसमें होगा चार एन माइनस चार, ये तो एज it is है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो बारह में से माइनस के चार गए तो आठ प्लस चार एन, अब चार एन से हम मान निकालेंगे बराबर से इधर, तो दो सौ अड़तालीस तो एज it is रहेंगे क्योंकि बराबर से इधर है, ये इधर आएगा तो ये माइनस का आठ हो जाएगा। चार एन बराबर ये बचेंगे दो सौ चालीस और एन का मान निकालेंगे तो चार से कितने बार कटेगा, साठ बार कटेगा। तो यहाँ पर क्या आएगा आंसर आता है दस और दो सौ पचास के बीच चार के कितने गुणज है, साठ गुणज है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एपी क्या दे रखी है, दो सात बारह डैश डैश दस, दस पदों तक योग ज्ञात करना है। देखो पद दे रखे हैं दस पद, यानी कि एन का मान हमें दे रखा है, ठीक है। तो ए क्या है आपका प्रथम पद दो, डी क्या है आपका सार्वंतर पाँच, और एन का मान क्या दे रखा है दस, पूरे ए एन का नहीं सिर्फ एन का मान दे रखा है दस, ठीक है। यहाँ पर जब आपको योग निकालना है तो ये वाला फॉर्मूला आपको याद रख लेना है, ठीक है, ये वाला सूत्र, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला है आपका, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, जो मान दे रखा है वही रखना आपको, ठीक है। एस एन, एन की जगह दस, ठीक है, एन की जगह दस और ए की जगह आपको दो रख देना है, फिर एन की जगह दस, डी की जगह पाँच रख देना है। अब इसको हम सोल्व करेंगे, ठीक है। ये दो पाँच जो दस, पाँच बार कट जाएगा, ठीक है, दो दो चार, यहाँ पर क्या बचेगा नौ, नौ पाँच जो पैंतालीस, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब देखना ये ये इनका प्लस हो जाएगा तो उनपचास और नीचे ये गुणे में है, ठीक है, तो एस टेन का मान दो सौ पैंतालीस, ठीक है, यही आपका क्या है फाइनल आंसर। क्या लिख दोगे, दो सात बारह डैश डैश दस पदों का योग कितना है दो सौ पैंतालीस है, ठीक है बच्चों। अभी जो ये क्वेश्चन करवाए ये आपको अर्धवार्षिक के लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों, बोर्ड के लिए हम और भी क्वेश्चन इसमें ऐड करेंगे, ऐसा नहीं कि बोर्ड के लिए हम छः क्वेश्चन इस चैप्टर से लेके बैठ जाएंगे, ऐसा नहीं, जो जो क्वेश्चन हमने नहीं पढ़े हैं बोर्ड तक हम वो भी सारे क्वेश्चन पढ़ लेंगे बच्चों। अभी के लिए आप इनकी तैयारी कर लो क्योंकि आपके अर्धवार्षिक भी आने वाले हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you बच्चों।